नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। अभी कुछ दिन पहले खबर आई थी कि WhatsApp के जरिए जासूसी की जा रही है। दुनिया भर के 1400 लोगों पर जासूसी की गई, जिसमें कुछ भारतीय भी शामिल थे, लगभग दो दर्जन। इसमें जब सवाल संसद में पूछा गया तो संसद ने पहले के नियम कानून को गिना दिया। इसी पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं डिजिटल मामलों में अच्छी रुचि रखने वाले दो वरिष्ठ सहयोगी प्रबीर पुरकायस्थ और बाप्पा सिन्हा। तो पहला सवाल यही है कि जो संसद में कल जवाब दिया गया इस प्रश्न के जवाब में कि हम ये कानून है और कानून के तहत छानबीन की जा सकती है, इंटरसेप्ट किया जाता है, इस जवाब से आप एक नागरिक के तौर पर, डिजिटल मामलों के जानकार के तौर पर कितने संतुष्ट हैं?
पहली बात तो दो दर्जन नहीं, अभी नंबर जो है 140 की बात की जा रही है। इस जवाब में दो जवाब, दो अलग अलग जवाब आए हैं। एक होम मिनिस्टर की, minister of state for home Kishan Reddy की, और एक है आपका IT minister RAVI Shankar Prasad की। तो RAVI Shankar Prasad ने कहा 121 की खबर हमारे पास WhatsApp ने दिया था सितंबर में। तो 121 तक तो वो मान रहे हैं कि WhatsApp ने उनको खबर दी थी सितंबर में कि इतने लोगों की जो स्मार्टफोन्स है WhatsApp के ज़रिए हैक हुए हैं। दूसरी बात आपने पूछा कि इस सवाल के मतलब क्या है, सही मायने में अगर देखें कहा क्या है, तो ये सवाल बड़े डायरेक्ट थे।
हम्म हम्म
बहुत तो Dayanidhi Maran का सवाल था, ओवैसी के सवाल था, दोनों ने पूछा था क्या सरकार की किसी एजेंसी ने WhatsApp को टैप किया है, नहीं किया है, और अगर टैप किया है तो कौन था, किस था कानून के तहत किया है और उसके लिए प्रोसीजर्स प्रोटोकॉल्स क्या है। तो होम मिनिस्ट्री की जो जवाब है, किशन रेड्डी की जो जवाब है, उसमें उन्होंने कहा कि हमारे पास section 69 of the IT act के तहत ये हमारे पास क्षमता है इंटरसेप्शन की, जो हम जानते हैं इंटरसेप्शन की क्षमता है, पर उसके साथ साथ उन्होंने कहा इंटरसेप्शन के साथ साथ एनक्रिप्शन को तोड़ने का और किसी भी डिवाइस में जो खबर है, जो चीज़ें हैं, उसको एक्सेस करने की भी अधिकार है। इसका मतलब ये कह रहे हैं कि हमारे पास section 69 of the IT act के तहत हमारे पास किसी भी कंप्यूटर के अंदर घुसने की बिना बताया, बिना सर्च वारंट की अधिकार हमारे पास सेक्शन 69 के तहत है, पहली बात। दूसरी बात उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ पर प्रोसीजर्स है कैसे किया जा सकता, वो हमें मालूम है कि रूल्स होते हैं जिसके रूल्स के तहत एक होम मिनिस्ट्री होम मिनिस्ट्री में सेक्रेटरी की दस्तखत होनी चाहिए, फलाना धमाका।
पर ये अगर हम छोड़ दें कि प्रोटो, प्रोटोकॉल क्या है, आईटी एक्ट में, टेलीग्राफ एक्ट में, दोनों में इस तरह के कानून के प्रावधान है, प्रोटोकॉल्स है, जो निकल के आती है, ये कह रहे हैं हमें दूसरों के सेलफोन में जासूसी करने की अधिकार है।
हम्म।
और ये कहने के बाद इन्होंने ये जवाब नहीं दिया क्या किसी सरकारी एजेंसी ये कर रही थी या नहीं, सिर्फ इतना गिना दिया है कितने एजेंसी के पास ये अधिकार है, उसमें 10 सरकारी एजेंसीज आती है जिसके इनके ये पावर्स है। दिल्ली पुलिस ऑफ पुलिस कमिश्नर भी उस पर शामिल है। पर ये जो होम मिनिस्ट्री के अलावा भी और एजेंसी से जिनके पास ये अधिकार है, ये उन्होंने गिना दिया, पर जिसके जवाब नहीं दिया वो ये है कि हमारे कोई एजेंसी इसमें शामिल था या इस सॉफ्टवेयर को खरीदा था या नहीं। RAVI SHANKar PRASAD के जवाब कुछ और ही है। उन्होंने कहा कि हाँ, ऐसे कुछ आरोप सरकार पे लगाए जा रहे थे। उन्होंने कहा इसका जो उनका जवाब जो है अगर आप देखें तो ये कह ये नहीं कह रहे कि सरकार पे जो आरोप है झूठे हैं, ये कह रहे सरकार पे आरोप गलत नियत से लगाई जा रही है। पर सवाल क्या है, नियत की नहीं है, सवाल तो फैक्ट्स की है।
हाँ, और बहुत सीधा सवाल था कि क्या पेगासस का यूज किया गया, ये क्वेश्चन।
किसी सरकारी एजेंसी से किया है क्या?
हाँ। हम्म।
उन्होंने कहा नियत के ऊपर उन्होंने संदेह प्रकट किया, पर यह नहीं बताया कि सरकारी कोई एजेंसी ये नहीं कर रहा है। ये सिर्फ कहा कि हमें हैकिंग को चेक करने के लिए हमारे पास अधिकार है। पर ये जो होम मिनिस्ट्री के जो सवाल है वो कहता हमारे हैकिंग के अधिकार हमारा है, ये इन्होंने नहीं कहा। हमारे का हैकिंग को डील करने के लिए हमारे पास अधिकार है, तो डील तो हम कह ही रहे हैं।
हम्म हम्म।
पेगासस के ऊपर आपने डील किया है क्या? तो ये डील का दो अर्थ है, पता नहीं RAVI SHANKar PRASAD किस अर्थ से इसका इस्तेमाल किया, पर सवाल है इसका कोई जवाब नहीं दिया।
हम्म हम्म हम्म।
ये मैं समझता हूँ मुख्य इशू है जो हमारे सामने आनी चाहिए। क्या साफ सवाल है, आपने पेगासस का इस्तेमाल किया है नहीं किया है लोगों के खिलाफ? इसका जवाब दोनों मिनिस्ट्री से इस संतोषजनक की बात दूर है, कोई जवाब नहीं मिला। ये उनको होम मिनिस्ट्री तो इसको डक कर गए कह सकते हैं, और RAVI SHANKar PRASAD ने नियत पे संदेह प्रकट करते हुए इसका जवाब नहीं दिया।
अब थोड़ा हम तकनीकी पहलुओं पर आते हैं इसके। तो तकनीकी पहलुओं पर देखें तो एक तो सिंपल सा आप ये बताइए दर्शकों की पेगासस और जो उससे प्रभावित हुए व्हाट्सएप, जो कहा जाता है कि उससे सुरक्षित रहते हैं संदेश, उसका इंक्रिप्शन उस वो क्या उस उसको जो प्रभावित किया गया वो उसे रोका जा सकता है? और तीसरी बात आप ये बताइए, ये व्हाट्सएप के साथ ही क्यों हो रहा है?
तो आपका जो तीसरा क्वेश्चन है वो सबसे पहले बता दूं।
हाँ।
तो दो कारण है व्हाट्सएप के लिए। क्लियरली ये अच्छा, व्हाट्सएप के ये इस इस टाइप के जो हैक हुए हैं, एक नहीं हुआ, दो हुआ है। एक तो जो सब इसका सब बात कर रहे हैं पेगासस के जो पेगासस का जो मैलवेयर से हैक हुआ, बट अभी ये पिछले हफ्ते व्हाट्सएप ने एक नया एडवाइजरी जारी किया है जिसमें उन्होंने उनको आ, उन्होंने डिस्कवर किया है कि एक दूसरा हैक भी पॉसिबल है। तो तो वो हैक एक्चुअली यूज़ हुआ है कि नहीं हुआ वो बताता नहीं है, बट ये दो अलग अलग हैक्स हैं। um, तो और ये दोनों हैक्स दोनों जो हैक्स हैं ये व्हाट्सएप के सॉफ्टवेयर के में बग्स मतलब उनमें कमियों के कारण ये हैक संभव हो पाए हैं। तो इसमें व्हाट्सएप का तो दोष है ही कि उनका सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम्स हैं जिस जिसका बाकी लोग इस्तेमाल करके फ़ोन को हैक कर सकते हैं। और दूसरा है कि व्हाट्सएप सबसे ज़्यादा पॉपुलर मैसेजिंग ऐप है, तो सो ज़्यादा लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। तो अब अगर आप उसका वायरस लिख रहे हैं तो आप ऐसा वायरस लिखेंगे जो जिसको सब लोग इस्तेमाल करते हैं।
तो पॉपुलर होने के नाते भी खतरा बढ़ता है। पर एक बात इस पे ज़रूर है कि व्हाट्सएप का जो हैक हुआ है इससे एक सवाल ज़रूर खड़ा होता है जो लोग समझते हैं और जिस कुछ हद तक व्हाट्सएप फेसबुक इसका पुष्टि किया है कि बहुत प्रोटेक्टेड है, पूरी तरह से एनक्रिप्टेड है, इसीलिए लोग जो इसके इस्तेमाल करेंगे वो सेफ है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
सवाल है कि कभी भी एनक्रिप्शन तोड़ना आसान नहीं होता। तो जासूसी खुफिया एजेंसीज जो होते हैं, एनएसए लेकर दूसरे खुफिया एजेंसीज, वो हमेशा फ़ोन और ऑपरेटिंग सिस्टम और जो सॉफ्टवेयर होता है ऑपरेटिंग सिस्टम को उसको तोड़ते हैं, इसीलिए कि वो आसान रास्ता है और उसमें सुराख मिलना आसान है। एनक्रिप्शन तोड़ना आसान आज आज भी इतना आसान नहीं है। तो जब एनक्रिप्शन के लिए लोगों को बताया जाता कि आप बहुत सुरक्षित हैं, ये भी बताना ज़रूरी है कि एनक्रिप्शन तोड़ना सिर्फ एक ज़रिया है कम्युनिकेशन को ब्रेक करने के लिए, और बहुत सारे तौर तरीके हैं। इसीलिए आपको बुनियादी जो कहते हैं हाइजीन, डिजिटल हाइजीन जिसे कहते हैं, और सेफ्टी आपको खुद रखनी पड़ेगी।
हम्म।
अगर आप नहीं रखते हो, आपका ये असम्पशन होना चाहिए कि हमारे जो भी हम कह रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं, अगर कोई खुफिया एजेंसी चाहे तो उसको तोड़ सकता है।
डिजिटल सेफ्टी जब इतनी बड़ी बात है और स्टैंडिंग कमेटी में ये पूरी बात गई, तो स्टैंडिंग कमेटी में जिस तरह से भाजपा के सदस्यों का बर्ताव रहा, उसको लेकर के आपकी क्या राय है?
अब जो कह सकते हैं कि अगर आपने कोई चोरी नहीं की तो आप तो जांच के खिलाफ आप क्यों स्वर उठाएंगे, आवाज़ क्यों उठाएंगे?
हम्म।
तो ये कमेटी 24 लोगों की मीटिंग हुई थी, कल हुई थी।
हम्म।
तो 24 लोगों की इस मीटिंग में उन्होंने, BJP के जो सदस्य है 12 थे, उन्होंने विरोध किया, इसकी जांच जो है, इसकी छानबीन स्टैंडिंग कमेटी ऑन IT करे।
और क्योंकि बारह दूसरे पार्टियों के थे, उन्होंने कहा था होनी चाहिए, तो Shashi Tharoor जो इस कमेटी के चेयर है उन्होंने अपना कास्टिंग वोट दे के इस डेडलॉक को ब्रेक किया। उसके तहत अभी स्टैंडिंग कमेटी का ये ज़रूर नतीजा निकला है कि इस बारे में वो छानबीन करेगी। तो आईटी सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी इनको बुलाया गया और उसके बारे में चर्चा होगी। पर सवाल ये है कि एक तरफ से गोल मटोल जवाब आया, इसके बाद इनकी जो क्या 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 कहते हैं कि सदस्य है पार्लियामेंट में, इन्होंने इस छानबीन के मुखालफत की।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उससे तो लग रहा है जो दूसरे लोग कह रहे हैं, जो हम भी बहुत दिन से कह रहे हैं कि सरकारी एजेंसी, किसी न किसी सरकारी एजेंसी इस पेगासस टूल्स को ख़रीदा है या लीज किया है और इसका इस्तेमाल किया है, क्योंकि जिन लोगों के नाम आ रहे हैं वो भी चुनाव के पहले काफ़ी उछाले गए थे। अर्बन नक्सल एक चुनाव का प्लैंक बना था, याद होगा आपको।
हम्म हम्म
तो इसको देखते हुए कोई ऐरे गहरे आके इन लोगों का फ़ोन तोड़ा है और फ़ोन को कुछ दिए हैक किया है, ये संभव नहीं लगता। पर इस पे और एक सवाल जो आता है, जो हमने चर्चा नहीं की, वो ये है कि ये फ़ोन जब पापा को आप पूछ रहे थे कि अगर ये फ़ोन इन्फेक्ट होता है मैलवेयर से, फ़ोन क्या इसको फिर हेल्दी बनाया जा सकता?
हम्म हम्म हम्म
मेरे ख्याल से बापा इसका जवाब
हम्म बताएँ।
हाँ, तो ये इस केस में जो पेगासस का हैक है, इस केस में लगता नहीं है कि फ़ोन को दोबारा से आप सुरक्षित कर सकते हो, क्योंकि हैक दो तरह के होते हैं।
जवाब देना चाहिए बापा को।
एक है कि आपने एक एप्लीकेशन जो मालवेयर एप्लीकेशन है वो डाल दिया और फिर अगर आप फैक्ट्री रीसेट कर देते हो फ़ोन को, सारे फैक्ट्री रीसेट में आपका सारा डेटा और जो सब ऐप आपने डिप्लॉय किए हैं वो सब इरेज हो जाते हैं। लेकिन ये जो हैक है पेगासस का, उसमें उसको सुपर यूज़र या रूट परमिशन मिल जाते हैं, और अगर किसी को किसी को रूट परमिशन मिल जाता है तो वो सिर्फ ऐप ही नहीं इंस्टॉल कर सकता है, वो ऑपरेटिंग सिस्टम जो एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका भी वो उसमें बदलाव कर सकता है,
उसके अंदर भी मैल कोड, ऐसे कोड लिख
हम्म हम्म।
हाँ।
के उस पर डाल सकते हैं जिससे वो परमानेंटली वो फ़ोन समझिए हैक रहेगा,
हम्म।
हाँ, और जो फैक्ट्री रीसेट करते हैं तो उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम रीसेट नहीं होता है। तो अगर उसने ऑपरेटिंग सिस्टम में कुछ कर दिया है चेंज, तो फिर फैक्ट्री रीसेट से भी वो फ़ोन दोबारा से सुरक्षित नहीं होगा, तो फिर आपको फ़ोन को फेंकना पड़ेगा और नया फ़ोन खरीदना पड़ेगा।
यानी कि हमारे जेब में रहने वाला मोबाइल अगर पेगासस से प्रभावित है तो पूरी तरह से बर्बाद हो गया है, और अगर हम यूज कर रहे हैं तो उसकी हर एक जानकारी दूसरे के पास जा रही है जो उसकी जासूसी कर रहा है। वीडियो, पासवर्ड, लिंक जितने भी हैं सब उसके पास जा रहा है, संभावना है।
जाने की संभावना है।
हम
और इस पे मैं आखिरी बात यही कहना चाहूँगा कि ये हमें नहीं समझना चाहिए कि डिजिटल दुनिया में सुरक्षा आप आसानी से कर पाओगे। आज के तारीख पे सुरक्षा रखना अगर है और अगर आपके पीछे खुफिया एजेंसीज लगे हैं तो आपको सुरक्षित रहने में काफ़ी परिश्रम करनी पड़ेगी। ये जो आसान तरीके हैं, WhatsApp में कर लीजिए, फलाना ऐप इस्तेमाल कर लीजिए, टेलीग्राम, सिग्नल वगैरह वगैरह, सब में कुछ ना कुछ नुक्स, सब में कुछ ना कुछ खतरा है। तो ये एक अलग चीज़ है, हमें मान के चलना चाहिए। अगर ये प्रोटेक्शन देना है तो हमें कानूनी तौर पे सरकार पे प्रतिबंध लगनी चाहिए कि हमारी जो बेसिक बुनियादी अधिकार है, जो सुप्रीम कोर्ट भी मान रहा है, फ्रीडम ऑफ प्राइवेसी जो कह रहे हैं, प्राइवेसी की हनन ना हो, इसके लिए हमें प्रयत्न करनी पड़ेगी।
हम्म प्राइवेसी।
और ये सिर्फ एक ऐप इस्तेमाल करके ये नहीं मिल सकता।
लेकिन यहाँ पे तो यही था कि सरकार ही खरीदारी कर सकती है केवल पेगासस की, और ऐसी स्थिति में आप अंतिम समय बताते चलिए हमारे आम दर्शकों को, दरअसल जो निजता है ना, बहुत ही लगता है कि बहुत ही एलीट शब्द है, इसका थोड़ा सरल रूप क्या होगा प्रभावी, भाई मेरी जिंदगी में ऐसा क्या है कि उजागर हो जाए, इसको बताते हुए और कानून क्या हो बता दीजिए।
देखिए, निजता और प्राइवेसी की जो बात आ रही है ये सही है, ये 20वीं सदी की उस वक्त पे आ रही है जब आपकी दुनिया सिर्फ आपका घर के चार दीवारों के अंदर नहीं, पर आपकी दुनिया काफ़ी हद तक आपकी कंप्यूटर और सेल फोन में भी होता है।
हम्म।
आप कितने घंटे से सेल फोन और कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं? आज के तारीख पे जो यंग लड़का लड़की होते हैं वो तो करीब 5-6 घंटा कम से कम सेल फोन के साथ ही जुड़े रहते हैं। तो ये जो चीज़ है, एक ज़िंदगी आपकी एक अंश, जागते हुए एक अंश सेलफोन जो पर जो बिता रहे हैं, ये भी आपके चार दीवारों जैसे हो, यही एक प्राइवेसी के इशू है। किससे आप बात करते हैं, क्या बात करते हैं, घर में जब बात करते हैं मियाँ बीबी की बात होता है, क्या बीबी मियाँ बीबी की बात जब स्मार्टफोन पे होता है उसका चरित्र अलग हो जाता है।
हम्म हम्म।
इन इन जो सवालें हैं यही हमारे आज प्राइवेसी के सवाल है। मैं समझता हूँ कि लोगों की इसकी अहमियत समझने में जब इसकी हनन होगा तभी पूरी तरह से समझ आएगा, नहीं जब तक ये नहीं होता है तब तक लगता है कि इस पे क्या नुकसान है, ठीक है ना।
क्या नुकसान है।
अच्छा, आज के तारीख पे ये भी है ना, हमारे ज़माने में हम समझते थे कि big brother is watching us, कि एक सरकार हमको हमको निगाह में निगाह में रख रही है, एक बुरी चीज़ होती थी। आज तो एक दूसरी बात भी आगे, सब अपना ज़िंदगी की हर चीज़ सेलफोन में बताते हैं, फेसबुक में बताते हैं, ये भी कुछ चीज़ें हैं। पर इस केस से ख़ास तौर से पता चलता ये सिर्फ निजता का सवाल नहीं है, निजी संपत्ति का भी सवाल है, क्योंकि आपका सेलफोन और कंप्यूटर एक तरह से डैमेज हो गया है और इसको सरकार ने अगर किया है तो उसका हमारे पास प्रतिकार क्या है, ये भी देखने की
हाँ, आप
हाँ,
बात है।
कुछ बताना चाहें।
इसमें एक चीज़ मैं जो ऐड करना चाहता हूँ कि आप बोल रहे हैं कि लोग चार पाँच घंटे सेलफोन इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो सेलफोन आपका सिर्फ जब आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आप कुछ पढ़ रहे हैं, मैसेजिंग कर रहे हैं या फिर फ़ोन कर रहे हैं, उस समय ही सेलफोन आपको मॉनिटर नहीं कर रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
आपके 24 घंटे जब तक आपके पास सेलफोन है, वो आप कहाँ जा रहे हैं उसका जियो कोऑर्डिनेट्स वो मॉनिटर किया जा सकता है।
हम्म हम्म।
आप सेलफोन इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं बट बात कर रहे हैं घर में, वो सेलफोन सुन रहा है और फेसबुक और गूगल, अमेजोन जैसे ऐप वो सुन, वो जो आपका जो जो बाहरी कॉन्वर्सेशन है, सेलफोन वाला नहीं, जो आपका नॉर्मल घर का कॉन्वर्सेशन है, उसको रिकॉर्ड करके वो गूगल के सर्वर में, अमेजोन या फेसबुक के सर्वर में जा रहा है।
हम्म हम्म। हम्म
सो सेलफोन जो सिर्फ इस्तेमाल कर रहे हैं उस तक सीमित नहीं है। आप सेलफोन को लेके घूम रहे हैं तो आपका हर एक्टिविटी रिकॉर्ड हो रहा है।
तो आपका
हम्म, यानी कि आप इंसान के रूप में कैसे हैं उसको पता है।
हाँ हाँ।
सिर्फ इतना ही वो कह रहे हैं कि हमारा पॉकेट में भी एक जासूस हम खुद ही खरीद के रखे हुए हैं, इसीलिए इसका प्रोटेक्शन हमें, इसका गलत इस्तेमाल का प्रोटेक्शन जो है कानूनी तौर पे कंपनियों के खिलाफ और सरकार के खिलाफ दोनों के तरह हमको बनाने की ज़रूरत है।
हम्म।
ये नई चीज़ इसलिए है, लोगों को एलिट शब्द इसीलिए लग रहा था कि ये पहले आम लोग इस्तेमाल नहीं करते थे, अब आम लोग भी इस्तेमाल करने लग गए।
हम्म।
अब कब कैसे किस प्रकार ये उनकी भी लग, उनको भी लगेगा, ये हमारी भी बात है। मेरे ख्याल से वक्त की बात है और कुछ ऐसी चीज़ें होने की वक्त है जब तक जब ये चीज़ें और साफ़ हो जाएगी।
शुक्रिया इस गंभीर विषय पे इतने सरल अंदाज, अंदाज से हमसे बातचीत करने के लिए। एक साहित्यकार कहता है कि कैसा हो अगर आपके दरवाजे पर आई हुई चिट्ठी कोई दूसरा आदमी पढ़ ले। बिल्कुल वैसा ही है मामला। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।